Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपका आकलन कार्यपत्रक 10 विषय विज्ञान कक्षा 10 हमारी डेट 2 नवंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस कार्यपत्रक में आपका जो ये असेसमेंट वर्कशीट है ये कुल 20 अंक का होगा, जो दो भागों में बटा हुआ है। जो पहला भाग होगा उसमें लघु उत्तरीय प्रश्न होंगे, छोटे प्रश्न होंगे आपके। पहला और जो दूसरा प्रश्न है वो दो दो अंक का है, तीसरा चौथा प्रश्न तीन तीन अंक का है। तो ये चार प्रश्न है पहले भाग में, और दूसरे भाग में आपके दो प्रश्न है, पांचवा छठा जो आपके पांच पांच अंक के हैं। ठीक है, तो चलिए इनके सॉल्यूशंस करते हैं। ये है आपके पहले दो प्रश्न। पहले दो प्रश्न क्या है? श्वसन के लिए ऑक्सीजन प्राप्त करने की दिशा में एक जलीय जीव की अपेक्षा स्थलीय जीव किस प्रकार लाभप्रद है? आपने देखा होगा कि जो सांस लेने की प्रक्रिया है वो जो जल में रहते हैं जीव वो भी करते हैं, वो भी सांस लेते हैं, और हम जो धरती लैंड पर रहते हैं वो भी लेते हैं। ठीक है, लेकिन हमारा एडवांटेज है, हमारा ज़्यादा लाभ है। क्यों लाभ है? जलीय जीव से हमारे उनकी अपेक्षा अगर हम देखा जाए तो हमें ज़्यादा लाभ है। क्यों है वो आपको बताना है। तो देखो, जो वातावरण में ऑक्सीजन होती है ना, उसकी पर्याप्त मात्रा पाई जाती है। ठीक है, वातावरण में ज़्यादा ऑक्सीजन होती है जो स्थलीय जीवों द्वारा आसानी से ली जाती है। तो इतनी ऑक्सीजन है वातावरण में, वो हमने तो आराम से ले ली, लेकिन जो जल है, जल में ऑक्सीजन की सूक्ष्म मात्रा होती है, कम होती है। कौन सी होती है? सिर्फ जो जल में मिली हुई होती है ना, जो हमारे पानी में भी मिली होती है। ठीक है, हमारे तो वातावरण में भी है, पानी में भी जो हम पी रहे हैं, उनका जो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन है सिर्फ वही होती है, उनको इसलिए कम मात्रा में, सूक्ष्म मात्रा में ऑक्सीजन मिलती है। इसीलिए जलीय जीव इस मिले ऑक्सीजन को लेने के लिए काफ़ी गति से, सिर्फ उनके पास वही है कम मात्रा में, तो काफ़ी उनको तेज़ तेज़ ज़्यादा गति से वो लेनी पड़ती है ऑक्सीजन और उनको संघर्ष करना पड़ता है। इसीलिए हमारा लाभ है जो स्थलीय जीव है, हमारा लाभ है किसकी अपेक्षा? जलीय जीव की अपेक्षा। ठीक है, ये आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए क्षुद्रांत्र को कैसे अभिकल्पित किया गया है? देखो, जो पचा हुआ भोजन है, जो हमारा खाना पच रहा है, देखो दो आपकी इंटेस्टाइन होती है, लार्ज इंटेस्टाइन और स्मॉल इंटेस्टाइन, है ना। तो उसको उसके लिए जो क्षुद्रांत्र है, हमारा इंटेस्टाइन है जो, उसको किस तरीके से बनाया गया, उसका डिज़ाइन किस तरीके का बनाया गया उस पचे हुए भोजन को अवशोषित करने के लिए, उसको अपने अंदर सोखने के लिए। तो देखो, पचे हुए भोजन को आंत्र की भित्ति, ठीक है, यहाँ पे क्षुद्रांत्र आएगा, एक मिनट इसको ठीक कर देती हूँ मैं, अब ठीक है। ठीक है, तो पचे हुए भोजन को जो क्षुद्रांत्र है ना, उसकी भित्ति अवशोषित कर लेती है। ठीक है, तो क्षुद्रांत्र के आंतरिक अस्तर पर जो उसका अंदर वाला हिस्सा होता है, उस पर उंगली जैसे बहुत सारे पूर्वद होते हैं, ऐसे फिंगर की तरह से निकले होते हैं, जिन्हें दीर्घ रोम कहते हैं। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, जो अवशोषण की सतही क्षेत्रफल है ना, उसको बढ़ा देते हैं। जितना ज़्यादा क्षेत्रफल होगा अवशोषित करने के लिए, उतना ज़्यादा आपका जो भोजन है वो अवशोषित होगा, है ना। तो इनमें रुधिर वाहिकाओं की अधिकता होती है, जो भोजन को अवशोषित करके शरीर के प्रत्येक कोशिका कोशिका तक पहुंचाने का कार्य करती है। तो यहाँ इसका उपयोग ऊर्जा प्राप्त करने, नए ऊतकों का निर्माण करने तथा पुराने ऊतकों की मरम्मत करने के लिए किया जाता है। ठीक है, सो ये है कैसे पचा हुआ भोजन आपका जो क्षुद्रांत्र है वो अभिकल्पित करता है। ठीक है, तो देखो मतलब अवशोषित करता है, सॉरी।
हो गए पहले दो प्रश्न। एक बार नेक्स्ट आगे चलने से पहले आपके लिए एक छोटे से इन्फॉर्मेशन है। Unacademy आप लोगों के लिए लाया है India's first free mock test series for CBSE term one exams. आपके Term 1 Exams के लिए Unacademy की तरफ से आपको फ्री मॉक टेस्ट सीरीज मिलेगी, जिसके अंदर आप जो जितनी भी आपकी तैयारी हो चुकी है आप अच्छे से प्रैक्टिस कर कर सकते हो और उन क्वेश्चंस की हेल्प से आपकी जो फुल सिलेबस की Term 1 के लिए जो भी सिलेबस है आपका उसके लिए रिविजन कर सकते हो। तो उसके लिए जो शेड्यूल है वो क्या क्या रहेगा एक बार वो देख लेते हैं। देखो सिक्स नवंबर मतलब सैटरडे को, तो आज सिक्स नवंबर सैटरडे को आपको क्लास टेंथ, क्लास टेंथ के लिए साइंस का मॉक टेस्ट होगा और कल सेवेंथ नवंबर संडे को मैथ्स का आपका मॉक टेस्ट होगा, ठीक है। मॉक टेस्ट ये बिल्कुल फ्री है, आपको कोई सब्सक्रिप्शन कुछ भी पे करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये बिल्कुल फ्री है। उसके बाद क्लास ट्वेल्थ के लिए भी कॉमर्स और साइंस, ठीक है, आपका जो साइंस साइड है और जो कॉमर्स स्ट्रीम है दोनों के लिए आपके मॉक टेस्ट रखे जाएँगे, जिसमें सिक्स नवंबर सैटरडे को क्लास ट्वेल्थ कॉमर्स में अकाउंटेंसी का मॉक टेस्ट होगा और सेवेंथ नवंबर संडे को इकोनॉमिक्स आपका मॉक टेस्ट दिया जाएगा और एट्थ नवंबर मंडे को बिजनेस स्टडीज़ के लिए। उसके बाद इसी तरीके से साइंस का जो क्लास ट्वेल्थ है उसकी साइंस का सिक्स नवंबर सैटरडे को मैथ्स का मॉक टेस्ट होगा, सेवन नवंबर संडे बायोलॉजी का, एट नवंबर मंडे को फिजिक्स और नाइन्थ नवंबर ट्यूसडे को केमिस्ट्री। तो ये रहेगा आपका शेड्यूल मॉक टेस्ट सीरीज़ के लिए Term 1 Exams के लिए, ठीक है। और जो टाइमिंग्स है वो क्या-क्या रहेंगी, देखो आपको यहाँ पे जो टाइमिंग्स रहेगा मॉक टेस्ट के लिए ये होगा आपका five P M to six thirty P M. ये टाइम होगा शाम के टाइम पे पाँच से साढ़े छः आपका जो मॉक टेस्ट है वो होगा according to schedule six seven eight nine, वो आप देख सकते हो। और ये बिल्कुल आप इसके लिए बिल्कुल फ्री एनरोल कर सकते हो, ठीक है। ये बिल्कुल फ्री है, कोई सब्सक्रिप्शन की आपको ज़रूरत नहीं है। जो और जो इसका लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप एनरोल कर सकते हो। और कोड आपको पता है, कोड आपको डालना है PURNIMA10। अगर वो कोड मांगता है तो आपको क्या डालना है, PURNIMA10। पूर्णिमा आपको कैपिटल लेटर्स में होगा और पूर्णिमा और 10 के अंदर कोई भी स्पेस नहीं होगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप फटाफट से एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी आपके लिए एक और जो साइंस है, साइंस के लिए Term 1, ये क्लास टेंथ के लिए है सिर्फ, ठीक है। वो, वो आपको टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए था Term 1 में। अब ये है साइंस के लिए आपको प्रिपरेशन कराई जाएगी, ठीक है, सीरीज जिसमें आपको क्विज की हेल्प से पूरे Term 1 के अकॉर्डिंग आपको पता है एमसीक्यूज आने वाले हैं, तो क्विज रखा जाएगा जिसमें आपको सारे एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करी जाएगी Term 1 के लिए सब्जेक्ट साइंस क्लास टेंथ के लिए ट्वेंटी ऑफ नवंबर आठ बजे, ठीक है, एट पी एम को ट्वेंटी नवंबर को क्लास टेंथ की क्या होगी, साइंस Term 1 की प्रिपरेशन सीरीज रखी जाएगी क्विज के थ्रू, ठीक है। ये भी बिल्कुल फ्री है, आप इसमें फ्री एनरोल कर सकते हैं। और जो आपका Unlock कोड होगा, Unlock कोड में आपको डालना है PURNIMA10। ये आपका पूर्णिमा जो होगा कैपिटल लेटर्स में होगा, PURNIMA10 के बीच में कोई भी स्पेस नहीं होगा, सभी कैपिटल लेटर्स में लिखने हैं, ठीक है। तो इसके लिए भी जो आपको लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसको एनरोल कर सकते हो, ये भी बिल्कुल फ्री है, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपको बतानी थी, ज़रूर आपको मतलब आपकी रिवीजन के लिए, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए आपको ये ज़रूर लेनी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब अपने क्वेश्चंस पे वापस चलते हैं।
सो नेक्स्ट जो हमारे क्वेश्चन हैं वो क्या होंगे? तीसरा प्रश्न है आपका, तीसरा और चौथा प्रश्न है वो आपका तीन तीन मार्क्स का होगा, ठीक है, तीन अंक का होगा। तीसरा प्रश्न है, मानव शरीर में मूत्र निर्माण तथा इसके उत्सर्जन की तीन प्रमुख प्रक्रियाएं गुच्छीय निस्यंदन, चयनित पुनर्अवशोषण तथा स्रावण, इसको आपको विस्तार पूर्वक समझाना है कैसे कैसे पूरा प्रोसेस होता है, ठीक है। तीन नंबर में थोड़ा सा बड़ा हो जाता है ये क्वेश्चन, एक बार देख लेते हैं, नीचे मैंने लिखा हुआ है उस स्पेस में ये नहीं आ पाएगा, तो ये तीन आपको बताने थे, ठीक है। और इन तीनों को बताने से पहले आप इसको अंडरलाइन कर सकते हो, जो जो आपकी हेडिंग है, कौन से तीन तीन है। पहला है ये गुच्छीय निस्यंदन, ठीक है, एक मिनट, दूसरा है पुनः अवशोषण और तीसरा है स्रावण। तो देखो पुनर्अवशोषण है या पुनर्अवशोषण है वो आप कर सकते हो यहाँ से। अब देखो गुच्छीय निस्यंदन में क्या होता है, जो बोन, बोन, बोमन है ना, वो सूक्ष्म चलने की भांति कार्य करता है। इसमें अभिवाही जो धमनिका है यो यूरिया युक्त रुधिर लाती है, ठीक है ना, जिसमें यूरिया नहीं होता वो वाला रुधिर ये लेकर आती है, और अपवाही धमनिका इसके रुधिर बाहर ले जाती है, ठीक है। और प्लाज्मा में घुले पदार्थ ग्लोमेरुलस छिद्रों में से छनकर बोमन संपुट में आ जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से फिल्टर हो जाते हैं, आपको जो भी पदार्थ है वो फिल्टर हो जाते हैं उसके अंदर अंदर से, और बोमन संपुट के अंदर वो सारे आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद है पुनः अवशोषण। देखो यहाँ पे जो परानिस्यंदन क्रिया है उत्पन्न ग्लोमेरुलर निस्यंद में यूरिया, यूरिक अम्ल, कुछ वसीय अम्ल होते हैं जो वसा होता है, फैट होता है, और केराटिन आदि उत्सर्जित पदार्थ के साथ ग्लूकोज, अमीनो अम्ल, कुछ वसीय अम्ल, विटामिन, जल तथा अन्य उपभोग लवण भी होते हैं। तो ये सारे भी होते हैं। अब इन सब सभी आवश्यक पदार्थों को का अवशोषित करके रक्त में डाल दिया जाता है। वृक्क नलिकाओं से लाभदायक पदार्थों का फिर से पुनरुधिर में पहुंचाना वर्णात्मक पुनः अवशोषण कहलाता है, ठीक है ना। वो वापस से जो चीज़ें जो चाहिए होती हैं, जो फिल्टर हो चुकी हैं आपके छिद्रों में से बोमन में पहुंच चुकी हैं, लेकिन उस उसको वो अवशोषित करनी भी ज़रूरी है, लेकिन फिल्टर हो चुकी है, तो क्या करेगा ये उन चीज़ को, को भी वापस से रुधिर में पहुंचाने का काम करेगा, पुनः अवशोषण होगा, ठीक है। फिर आता है आपका श्रावण। यहाँ पे क्या होगा, जो मूत्र निर्माण के दौरान नलिका कर कोशिकाएं निस्यंदन में H प्लस के प्लस मतलब हाइड्रोजन आयन और पोटेशियम आयन है और अमोनिया है, ये जैसे पदार्थ है उनको स्रावित करती है। स्रावण भी मूत्र निर्माण का एक मुख्य चरण है क्योंकि यह शारीरिक तरल आयनी व अम्ल क्षार संतुलन को बनाए रखता है। वृक्क धमनी वृक्क में उत्सर्जित उत्सर्जी पदार्थ युक्त रक्त लेकर प्रवेश करती है, जिसकी शाखाएं अभिवाही धमनिकाएं कोशिकाएं गुच्छ को रक्त आपूर्ति और आपूर्ति करती है। निस्यंदन के बाद अपवाही धमनिका कोशिका गुच्छ से रक्त संग्रह करती है। वृक्क द्वारा साफ किए रक्त को वृक्क शिरा लेकर जाती है। मूत्राशय के भरने पर प्रतिव्रत के कारण यह खाली कर दिया जाता है। यहाँ तंत्रिका के, यह तंत्रिका के अधीन होता है, ठीक है। तो ये तीन आपके स्टेप थे जो हमें एक्सप्लेन करने थे। तीन मार्क्स में थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है, मे बी फाइव मार्क्स में भी आ जाए, बट इतना देखो सारा लिखना भी जरूरी था, ठीक है। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर तीन। यहाँ पे आप लिख भी सकते हो ये कौन सा उत्तर है, ये आपका उत्तर तीन था।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे प्रश्न नंबर चार पे। चौथा प्रश्न है, ग्लूकोज शर्करा की ऑक्सीकरण में भिन्न जीवों की ऊर्जा प्राप्त करने के विभिन्न पथ क्या हैं? तो तीन पथ हमने पढ़े थे, वर्कशीट में हमने किया था ना। तो देखो जो ग्लूकोज होता है ना, छह कार्बन अणु, ग्लूकोज का क्या फॉर्मूला होता है? C six H twelve O six. Carbon के कितने अणु होते हैं? छह होती हैं। तो कोशिका द्रव्य में ये पायरुवेट होगा जिसमें तीन वायु में अणु प्लस ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा के साथ साथ ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे तीन, वहां पे छह कार्बन अणु थे, यहाँ पे क्या है, तीन है। तो ये तीन तरीके से जो पथ बताने, तीन तरीके, तीन जिस तीन तरीकों से ये क्या होता है, ऊर्जा प्राप्त करने का स्रोत बनता है, वो तीन तरीके बताने हैं। तो कोई क्या क्या होगा वो देखो, सबसे पहले ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऑक्सीजन ना हो तब ये कैसे ऊर्जा प्राप्त करेगा, ऑक्सीजन का अभाव मतलब कमी हो ऑक्सीजन की, और तीसरा है ऑक्सीजन की उपस्थिति, अगर ऑक्सीजन हो, यहाँ पे नहीं थी, यहाँ पे है और यहाँ पे कमी है, तो ये कहाँ पे होगा, ये यीस्ट में होगा अगर ऑक्सीजन की अनुपस्थिति है। ऑक्सीजन का अभाव है, कमी है तो हमारी जैसे हमारी पेशी कोशिका में होता है, और ऑक्सीजन की उपस्थिति जैसे माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, ठीक है। तो क्या क्या बनेगा, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में इथेनॉल बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा और ऊर्जा जो दो कार्बन अणु होगा इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद ऑक्सीजन के अभाव में लैक्टिक अम्ल बनेगा, ऊर्जा तीन कार्बन अणु वाला। उसके बाद ऑक्सीजन की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा। तो ये तीन पथ हैं जिससे जो ग्लूकोज है, शर्करा है, वो ऑक्सीकरण के लिए ऊर्जा प्राप्त करने में, ऊर्जा प्राप्त करने के लिए जो पथ है, ठीक है। हो गया प्रश्न नंबर चार। आगे बढ़ते हैं प्रश्न पांच पे, जो हमारा भाग दो है उस पे चलते हैं। तो ये है आपका भाग दो। तो नीचे दिए गए मानव हृदय के व्यवस्थात्मक काट के चित्रों के भागों का रेखांकित करिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, जो ये आपको मानव हृदय दिया हुआ है इसके अंदर ना ये सारी चीजें आपको क्या करनी है, भरनी है कि कौन सा पार्ट क्या है, ठीक है। मतलब आपको नाम देने हैं, नामांकित चित्र बनाना है तो चित्र तो यहाँ पे बना दिया लेकिन आपको नाम नहीं लिखे, वो आपको लिखने हैं। तो देखो प्रश्न नंबर जो पांच है इसका हल कर लेते हैं, कैसे होगा इसका हृदय का जो नामांकित चित्र है पूरा। ये देखिए जो वो बॉक्स बने थे ना उसके अंदर ये सारी चीजें आपको लिखनी है, ठीक है ना। इस बॉक्स के अंदर, पहले बॉक्स के अंदर ये क्या होगा, फुफ्फुस धमनियां होंगी, ये क्या है, फुफ्फुस शिराएं होंगी, ये क्या है, बाया अलिंद होगा, ये क्या है, बाया निलय होगा। इसी तरीके से यहाँ दा, दाया अलिंद होगा, यहाँ पे दाया निलय होगा। ये क्या है, बीच में ये है विभाजिका। उसके बाद यहाँ पे शरीर के ऊपरी भाग से महाशिरा, यहाँ पे शरीर के निचले भाग से महाशिरा, और बीच में ये क्या होगी, महाधमनी। तो ये चित्र हमने पूरा कर दिया। जो वो बॉक्स थे, वो जो डब्बे थे, वो आपको भरने थे, नाम आपको जो चित्र में अलग अलग नाम है वो आपको लिखने थे। तो ये बॉक्स के अंदर आपको लिखना है सभी, ठीक है। हो जाएगा प्रश्न नंबर पांच। ये आप पहले वर्कशीट में भी कर चुकी हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये दोनों चित्र, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, बहुत अच्छे से। एक तो जो आपका वो था ना जंतु, जो जंतु का, जंतु कोशिका थी और आपकी पादप कोशिका थी, वो दोनों चित्र, और ये हृदय का चित्र और जो पाचन तंत्र का चित्र है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चारों बिल्कुल रटके जाने हैं आपको, पांच नंबर इनमें से जरूर एक आएगा, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है प्रश्न नंबर छह, नीचे मानव के शरीर के पाचन तंत्र का चित्र गया हो, दिया गया है, ए, एक खाली छोड़े गए भागों को रेखांकित कीजिए। तो आपको चित्र जो मानव पाचन तंत्र है इसके अंदर ये सारे आपको फिल करने हैं। चलिए इसका भी नामांकित चित्र इसको हम पूरा कर लेते हैं। तो देखो सबसे पहले क्या होगा, यहाँ क्या है मुंह, जो मुख गुहा होता है, ठीक है, वो है ये। यहाँ पे उसके बाद है ग्रसिका, ये अमाशय होगा। ये बॉक्स के अंदर जो आपको फिल करने हैं, ऊपर जो बॉक्स बना होता है ना उसमें ये सारे भरने हैं आपको। ये क्या है क्षुद्रांत्र, ये क्या है बहुद्रांत्र, ये क्या है गुदाद्वार, ये क्या है, आ, ये है परिशोषक, ये है आपका अग्नाशय। इसमें ये एक दो चीज़ नहीं है, ये है ना जो पित्त नली और यकृत, ये शायद आपको ऊपर नहीं दिया हो लेकिन मैंने बना दिया, ये सारी चीज़ें भी पता होनी चाहिए आपको, ठीक है। ये क्या है जीव जीवा है, ये क्या है ऊपर डायाफ्राम है, यहाँ पे पित्ताशय है, पित्त का भंडारण करती है जो पित्त की थैली होती है, ठीक है। ये पित्त नली होगी, यहाँ पे यकृत आपका जो लिवर होगा, ये है अग्नाशय जो आपका पेट होगा, ठीक है, तो सॉरी पेनक्रियाज होंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका मानव पाचन तंत्र। तो ये पांच पांच अंक आपको दिए गए थे डायरेक्ट। सो यहाँ पे हमारी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.